Hello student, good morning. This is your maths class और आज हम आपको पढ़ा रहे हैं words problem chapter four multiplication sum it up. सभी बच्चे अपनी बुक ओपन कीजिए और नोटबुक, क्योंकि ये वर्क आपको अपनी नोटबुक में करना है, ठीक है। अभी आप लोग सिंपल मल्टीप्लिकेशन कर रहे थे, आपने मल्टीप्लिकेशन और नंबर लाइन लर्न कर चुके हैं, इसकी काउंटिंग भी मैंने आपको लर्न कराई है। तो चलिए आज हम आपको एक बार फिर से पढ़ाएंगे वर्ड्स प्रॉब्लम। तो चलिए सबसे पहले हम रीड करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। तो क्या करना है बच्चों, सबसे पहले अब आप लोग अपनी नोटबुक ओपन कीजिए, डेट मेंशन कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन रीड करते हैं। One packet of bread cost ten rupees. Anita bought two packets. How much money did she spend? बच्चों अनीता जो है वन पैकेट का जो ब्रेड है, ब्रेड का एक पैकेट है, कितने रुपए का मिलते हैं? टेन रुपीज़ का। अनीता ने टू पैकेट्स खरीदे हैं, तो अब आप बताइए कि अनीता ने कितने रुपीस स्पेंड किए हैं। वन ब्रेड का पैकेट आप लेने जाते हैं, टेन रुपीज़ का लेते हैं, ठीक है। और अब आपको टू ब्रेड पैकेट लाने हैं तो कितने रुपए देंगे? टू। अधिक लेने के लिए क्या करते हैं? मल्टीप्लाई। तो सबसे पहले लिखिए आप cost of one packet bread is equal to ten rupees, then cost of two packet bread क्या हो जाएगा? टू इंटू टेन। मल्टीप्लाई कीजिए, टोटल मनी कितनी हो जाएगी? She spend total money is equal to ten into two. जब टेन में टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? टू जीरो जीरो टू वन ज़ा टू, यानी twenty rupees. She spend twenty rupees, Anita spend twenty rupees. तो बच्चों जिस प्रकार से यहाँ पर स्टेटमेंट दिए हैं, आपको स्टेटमेंट लिखना है, स्टेटमेंट समझना है, इसके बाद आप इस का आंसर लिखेंगे। ओके, अब question number second, Aryan, Rishabh, Mohan have four marbles. Four marbles, Mohan के पास फोर मार्बल्स, ऋषभ के पास फोर मार्बल्स एंड आर्यन के पास फोर मार्बल्स। प्रत्येक के पास फोर फोर मार्बल्स हैं। How many marbles are there in all? तो अब आप कहेंगे मैम इसको प्लस कर दें, क्या कहेंगे? प्लस कर देना, ठीक है। तो प्लस भी करना है, लेकिन आप लोगों को हमने मल्टीप्लिकेशन फैक्ट भी लर्न पढ़ाए हैं। तो जैसे हम फोर को थ्री टाइम्स प्लस करते हैं, ट्वेल्व आंसर आता है। इसी प्रकार से आप लिखिए थ्री, क्योंकि यहाँ पर कितने बच्चे हैं? आर्यन, ऋषभ, मोहन, थ्री बच्चे हैं, ठीक है। तो थ्री बच्चों में यानी अब आप लिखिए number of marbles each children, ठीक है, ईच चाइल्ड, सभी बच्चों के पास मार्बल्स हैं फोर, ठीक है। और नंबर ऑफ चिल्ड्रन, बच्चे कितने हैं? थ्री हैं। तो अब आपका क्या करना है? Total number of marbles, three बच्चे हैं, और मार्बल्स फोर फोर हैं। तो अब आप क्या करेंगे, फोर का थ्री में मल्टीप्लाई कीजिए, यानी कि क्या हो जाएगा, फोर इंटू थ्री, तो आ जाएंगे there are twelve marbles in all. इसी प्रकार से question number three, if there are three eggs in each box, how many eggs are there in three box. बच्चों थ्री बॉक्स हैं और थ्री बॉक्स में प्रत्येक में जो है each box has three eggs, ठीक है, एग्स कितनी है, थ्री है, बॉक्स है थ्री। तो अब आपको बताना है कि how many eggs, total eggs कितनी है, number of eggs in the box is equal to three, number of boxes is equal to three, तो number of eggs in three boxes, यानी थ्री बॉक्स में टोटल कितने होंगे। तो क्या करेंगे आप, वन बॉक्स में थ्री, सेकेंड बॉक्स में थ्री, थर्ड बॉक्स में भी थ्री है। आप अगर इनको प्लस करते हैं three plus three plus three, ठीक, तो ये क्या हो जाते हैं टोटल नाइन। और अब आपको मल्टीप्लिकेशन फैक्ट याद आया? यस, जरूर याद आया होगा आप लोगों को। यानी थ्री का मल्टीप्लाई आप थ्री में कीजिए, ओके, क्योंकि वो कितने ग्रुप में डिवाइड है, थ्री ग्रुप में डिवाइड है। तो आप क्या करेंगे, three into three is equal to nine. तो total there are nine eggs in three box, क्या लिख देंगे, there are nine eggs in three box. तो बच्चों आप लोगों को ये जो थ्री क्वेश्चंस हैं ये क्या है, मल्टीप्लिकेशन है। और सबसे जो मेन चीज़ है वो आपको ये देखना है कि यहाँ पर वन की कॉस्ट दी है या हाँ वन की कॉस्ट दी है और आपको अधिक की कॉस्ट फाइंड करनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप, आप लोग क्वेश्चन को रीड कीजिए और आंसर सॉल्व कीजिए। जल्द से जल्द अपना वर्क भी कंप्लीट कीजिए, सेंड कीजिए। Okay, bye bye, have a nice day.